दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BSE एंड NSE ADDA में। आइए पहले हम लोग देख लेते हैं कि आज के जो हमारे intraday के दो स्टॉक थे उन्होंने कैसा परफॉर्म किया और फिर उसके बाद देखेंगे कि कल के लिए किस स्टॉक को चुना है। आज का हमारा पहला स्टॉक था ICICI prudential life insurance का। इसे बाय करना था पाँच सौ सड़सठ पर और शॉर्ट सेल करना था पाँच सौ उनसठ पर। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं दोस्तों, यह स्टॉक ओपन हुआ था पाँच सौ पैंसठ पॉइंट आठ पर और उसके बाद इस स्टॉक ने हाई मारा था पाँच सौ इकहत्तर पॉइंट नौ पाँच का। तो दोस्तों, इस तरह से इस स्टॉक ने अपने बाय साइड के पॉइंट को ब्रेक किया और आपके फर्स्ट टारगेट को बहुत ही अच्छे से अचीव किया। और इस स्टॉक में आपको शॉर्ट सेल करने का मौका नहीं मिला होगा क्योंकि यह स्टॉक पाँच सौ उनसठ के नीचे नहीं गिरा। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं दोस्तों, इस स्टॉक का लो रहा है पाँच सौ साठ पॉइंट साठ का। और आज का हमारा दूसरा स्टॉक था H D F C life का। इसे बाय करना था छः सौ बावन पर और शॉर्ट सेल करना था छः सौ चौवालीस पर। जैसा कि अब आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं दोस्तों, यह स्टॉक ओपन हुआ था 645 पर और उसके बाद इस स्टॉक ने हाई मारा था छः सौ उनसठ पॉइंट नौ पाँच का। तो दोस्तों, इस तरह से इस स्टॉक ने बहुत ही अच्छे तरीके से अपने बाय साइड के लेवल को अचीव किया और एक बहुत अच्छी ट्रेड साबित हुई। और उसके बाद सेकंड हाफ में इस स्टॉक ने अपने शॉर्ट सेल साइड के पॉइंट को ब्रेक किया, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, और लो मारा था 640 का। तो दोस्तों, इस तरह से इस स्टॉक ने अपने शॉर्ट सेल साइड के पहले टारगेट को भी अचीव किया। तो इस तरह से इस स्टॉक में आपको buy side and short sell side दोनों साइड्स आपको टारगेट्स अचीव हुए और एक बहुत अच्छी ट्रेड साबित हुई। उम्मीद करता हूं कि जिसने भी इस स्टॉक में ट्रेड डाला होगा उसने निश्चित तौर पर ही बहुत ही अच्छा प्रॉफिट बुक किया होगा। आइए अब हम लोग देख लेते हैं कि कल के लिए किस स्टॉक को चुना है। कल का हमारा intraday का स्टॉक रहेगा कैनफिन होम्स का। आप चाहें तो अपनी intraday की ट्रेड भी कैनफिन होम्स में डाल सकते हैं विद प्रॉपर स्टॉप लॉस और टारगेट को फॉलो करते हुए। आप इसे बाय कर सकते हैं सात सौ इक्यावन के ऊपर और आपका पहला टारगेट रहेगा सात सौ सत्तावन, दूसरा टारगेट सात सौ पैंसठ। अगर यही नीचे गिरना शुरू होता है तो आप इसे शॉर्ट सेल कर सकते हैं सात सौ उनतालीस के नीचे, पहला टारगेट सात सौ तैंतीस, दूसरा टारगेट सात सौ पच्चीस का। और दोस्तों, इस स्टॉक में स्टॉप लॉस रहेगा आपका सिक्स पॉइंट का। तो दोस्तों, बहुत ही अच्छे से ट्रेड डालिए, intraday trading रूल्स को ज़रूर ही फॉलो करिए। और आपको मैं एक बार फिर से intraday trading रूल्स याद दिला देता हूँ कि rule number one, minimum profit आपको सबसे पहले बुक करना है। Rule number two, over trading नहीं करना है। Rule number three, stop loss को ज़रूर लगाना है। और रूल नंबर फोर, अगर आप फॉलो कर सकते हैं तो ट्रेड डालने से पहले आप ऐसे हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लीजिए, जैसे कि मैंने ड्रॉ किया हुआ ये, कि आपको इसकी क्लोजिंग होने के बाद, यानी आपको अगर आप शॉर्ट सेल करना है तो इस लाइन के नीचे कैंडल क्लोज होने के बाद आपको शॉर्ट सेल करना है। अगर आपको बाय करना है तो ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन ऊपर ड्रॉ की है इसके ऊपर क्लोजिंग हो जाने के बाद आपको बाय साइड एंट्री लेनी है। ऐसा करने से आपकी ट्रेड पेशेंसली पड़ जाती है, थोड़ा सा सपोर्ट मिलता है अगर आप लाइन ड्रॉ कर लेंगे तो चेक करने में कि यहाँ पे कैंडल क्लोज हुई है या फिर नहीं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर दें। आप सभी से कल फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।